नमस्कार, राम राम किसान भाइयों। खरीफ फसलों के अंतर्गत moong फसल की बात करेंगे। पिछले कुछ समय से ज़्यादा बारिश होने से जो निचले इलाकों में moong की फसल जून माह के प्रारंभ में बुआई की हुई थी, फलियों पर थी, ज़्यादा पानी की वजह से moong की फसल है जो ख़राब हुई है। ये जो फील्ड आप देख पा रहे हो moong की फसल है, वो कब बुआई हुई थी। एक प्रगतिशील काश्तकार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। निराई गुड़ाई भी इस फसल के अंदर हुई है। और किसान भाइयों, YouTube channel kisaanpathshala आप देख रहे हो, किसानों का विश्वसनीय चैनल। तो moong की फसल में कीट और रोगों की बात करेंगे। पहले वैरायटी के बारे में बात कर लेते हैं। किसान भाई हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राम राम जी, शुभ नाम बताओ।
राम राम जी, रामलाल जी, राम राम। बंसीलाल।
बंसीलाल जी, कौन से चक में बुआई हो रखी है?
15 HMH
15 HMH Bhadrakali road, Hanumangarh के पास।
Bhadrakali road.
बंसी जी, अपना मोबाइल नंबर बता दें।
9462171975।
अब अपने बीज की बात करते हैं। कितना बीज इस्तेमाल किया एक बीघा के अंदर?
3.5 kg।
3.5 kilogram एक बीघा में इस्तेमाल किया। वैरायटी की बात कर लेते हैं, कौन सी वैरायटी लगा रखी है?
1142।
MH 1142 एक नई वैरायटी है जो सन 2000 में रिलीज हुई ICR नई दिल्ली से, और उत्पादन भी अच्छा हो रहा है। जो किसान भाई अच्छी पैकेज और प्रैक्टिस काम में ले रहे हैं, 5 से 6 क्विंटल है इसका उत्पादन हो रहा है। और <clears throat> fertiliser की बात करते हैं, कोई उर्वरक दिया हुआ आपने सुपर वगैरह इसमें?
नहीं नहीं जी, सुपर तो बीज के साथ थोड़ा मिलाया था, 10 किलो बीघा का साथ।
10 किलो बीघा का। और सिंचाइयाँ हुई है या बारिश पर ही है?
नहीं नहीं, सिंचाई नहीं हुई अभी तक।
सिंचाई नहीं हुई है, बारिश है, बारिश आधारित फसल है और क्रॉप अच्छी कंडीशन में है। बीमारियों की बात करें तो कोई स्प्रे हुआ इसमें?
स्प्रे एक किया है अभी शुक्रवार को।
शुक्रवार को पहले हमने बताया था आपको फर्टिलाइजर का एक स्प्रे हुआ था, NPK और बोरोन।
हाँ वो हुआ था बोरोन।
अभी आपको क्या इसमें दिक्कत लग रही थी?
दिक्कत अभी जुओं वाली थोड़ी दिक्कत है,
थ्रिप्स की प्रॉब्लम थी इसमें, जूं के नियंत्रण के लिए कौन सी दवाई की थी आपने?
प्रोक्लेम और मोनोसिल।
दोनों मिलाकर के की थी।
हाँ।
थ्रिप्स एक बड़ी समस्या रहती है moong की फसल में किसान भाइयों। जो फली लगती है वहां पर आपको सीधी डंडी है जो दिखाई देने लगती है। जितना भी घोर, ये जो आप देख पा रहे हो घोर इसमें स्टार्ट हुआ है, घोर जैसे लगना स्टार्ट होता है थ्रिप्स इसको काट लेता है। इसके लिए इमामेक्टिन बेंजोइट दवा काम में ले सकते हो आप। 50 ग्राम 100 लीटर पानी में घोल बना करके आप स्प्रे कर सकते हो। इसके साथ साथ में यदि थ्रिप्स का अटैक ज़्यादा हो जाता है और कंट्रोल नहीं होता तो स्पाई नेटुरोम एक दवा आती है, 11 पॉइंट है, 8% है, उसका आप स्प्रे कर सकते हो। 180 ml की पैकिंग आती है। 200 से 225 लीटर पानी में घोल बना करके, क्रॉप कैनोपी छोटी है तो आप 2 से 2.5 बीघा तक इसकी स्प्रे कर सकते हो, तो थ्रिप्स इससे अच्छा नियंत्रण होगा। कुछ दिन पहले हमने एक बड़ी फसल देखी थी moong की, उसमें सुंडी का अटैक हो गया था, साथ में बग का अटैक हो गया था। बग क्या काम करता है किसान भाइयों, जैसे ही फली स्टार्ट होती है, पहले जब हमें शुरुआत के अंदर बारिश हुई थी, वो किसान भाई ने मई के एंड में बुआई की थी और अच्छी फ्लोरिंग थी, फलियां भी अच्छी थी। बग जो काम करता है किसान भाइयों, नुकसान जो करता है बग, वो फलियां हैं उसमें दानों से रस चूस लेता है, जिससे फलियां फटने लगती है और किसान भाई को पता नहीं लगता है। रात्रि काल में ये ज़्यादा नुकसान करता है, दिन में मिट्टी की दरारों में छिप जाता है और इसी तरीके से सुंडी नुकसान करती है। आप वीडियो में देख पा रहे हो बग है जो किस प्रकार फसल के moong फसल के अंदर फलियों को नुकसान करता है। बग के नियंत्रण के लिए किसान भाइयों आप tetranilliprol दवा काम में ले सकते हो। tetranilliprol दवा है 50 ग्राम 100 लीटर पानी में मिला करके। इसके साथ साथ में कई किसान भाई है cholentranilliproll दवा भी काम में लेते हैं, ये भी बग को अच्छा नियंत्रण करती है। उसके जो निम्फ है प्लस सुंडियाँ हैं, दोनों को cholentranilliproll और tetranilliprol. cholentranilliproll यदि दवा काम में ले रहे हैं तो 40 ml 100 litre पानी में मिलाकर के स्प्रे करें। यदि बग की मात्रा ज़्यादा है खेत के अंदर तो lemda साई एलोथ्रीन 125 ml 100 litre पानी में मिला के स्प्रे करें तो जो अडल्ट है वो नियंत्रित होंगे। बग है प्लस उसके बग के निम्फ है और सुंडी है, उसको नियंत्रित करने के लिए जो दो दवाई हमने बताई है, बेहतरीन परिणाम आपको मिलते हैं। इस तरीके से फर्टिलाइज़र मैनेजमेंट अच्छा रखें और पुष्पन अवस्था में हो तो NPK 19-19 आप 750 ग्राम 100 लीटर पानी में मिला के 1 ग्राम बोरोन का यदि स्प्रे करते हो तो moong की फसल में हमें अच्छा परिणाम मिलते हैं। जिन किसान भाइयों ने लेट बुआई की है तो बारिश के कारण किसान moong की फसल यदि दबी हुई तो उसमें कल्टीवेशन करें और निचले इलाकों में जो moong की फसल थी वहाँ ज़्यादा पानी भराव की जो समस्या के कारण moong की फसल नष्ट हुई है। तो ये एक moong का फील्ड हम देख रहे थे, MH 1142 अच्छी कंडीशन में है। किसान भाई भी हमारे साथ जुड़े हुए थे। नमस्कार जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो आपको कैसा लगा किसान भाइयों, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, दूसरे किसानों तक पहुंचाएं। moong की फसल है उसमें एक मेन समस्या होती है येलो वेन मोज़ेक वायरस। पत्ते हैं जो पीले स्टार्ट होना शुरू हो जाते हैं। ये जो आप पौधा देख पा रहे हैं इसमें बहुत कम पौधे दिखाई देंगे, 1% से भी कम। अन्य यदि वैरायटियां हैं उसमें येलो वेन मोज़ेक की जो समस्या आ जाती है वो है वैरायटी के कारण। यदि रेजिस्टेंट वैरायटी है MH 1142 यदि हम काम में लेंगे तो इसमें ये समस्या नहीं आएगी। फिर भी आप रस चूसक कीटों को नियंत्रित करें, वो वायरस फैलाने में अधिक योगदान करते हैं। और खेत में आप यदि ज़्यादा पीलापन खेत में आ रहा है तो bluecopper 2.5 ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से, स्ट्रेप्टोसाइक्लिन है वो 100 लीटर पानी में 2 से 3 पुड़ी मिला करके यदि स्प्रे करते हो, या बैक्टीरियामाइसिन ले सकते हो 100 लीटर पानी में 20 ग्राम, तो bluecopper का आप ज़रूर स्प्रे करें, उससे पीलापन भी कम होगा और रस चूसने वाले कीटों को नियंत्रित रखें। धन्यवाद, राम राम जी।